आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, welcome to Doubtnut. तो आज के हमारे गिवन क्वेश्चन में पूछा गया था image of the flame of candle is in a concave mirror is formed at a distance 30 centimetre in front of the mirror. Height of the flame is a 10 centimetre and its image is 5 centimetre height. The distance of the focus from the mirror. यानी कि एक candle है, उस candle की एक flame है जो जल रही है, ठीक है, और ये हमारा एक कॉनकेव मिरर रखा हुआ है, तो इसकी जो इमेज बना रहा है, ठीक है, तो ये जो इमेज, ये हाइट है, ये हाइट कितनी है, 10 सेंटीमीटर है, और ये कितनी दूरी पर रखी हुई है इस कॉनकेव मिरर से, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो हमारी है 30 सेंटीमीटर, और जो इमेज बन रही है हमारी वो कितनी हाइट की बन रही है, 5 सेंटीमीटर की, ठीक है। कॉनकेव मिरर में जो इमेज बनती है वो वर्चुअल और इरेक्ट बनती है, ठीक है, ओ सॉरी रियल एंड इन्वर्टेड, तो ये 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो यू है वो यू है हमारा माइनस के 30 सेंटीमीटर, ठीक है, और ओ जो है ऑब्जेक्ट की हाइट जो है वो है कितनी है, प्लस के 10 सेंटीमीटर, और इमेज की हाइट जो माइनस के 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता करना है एफ की वैल्यू का। तो यहाँ पे सबसे पहले हम किसका मैग्नीफिकेशन के बारे में पता करेंगे कि कितना हमारा मैग्नीफिकेशन है। तो मैग्नीफिकेशन का एक फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला होता है minus B by U equal to I by O. तो माइनस बी यू की वैल्यू कितनी है, माइनस के 30, आई की वैल्यू कितनी है हमारी माइनस फाइव, ओ की वैल्यू कितनी है हमारी 10 है। तो यहाँ से वी की वैल्यू निकल के आएगी हमारी, तो यहाँ से वी की वैल्यू निकल के आएगी हमें माइनस के 15, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम मिरर फॉर्मूले की। मिरर फॉर्मूला वो होता है one upon F equal to one upon U plus one upon B. तो one upon F equal to minus के थर्टी माइनस के फिफ्टी, तो ये हो जाएगा माइनस के थ्री अपॉन थर्टी, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम एफ की वैल्यू पता करें तो एफ की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, माइनस के टेन सेंटीमीटर। तो कॉनकेव, कॉनकेव मिरर में जो फोकल लेंथ होती है वो नेगेटिव आती है क्योंकि वो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे लाई करती है। तो गिवन ऑप्शन में हमारा option number A correct option होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।